So, Hello everyone, Welcome back to our YouTube channel Defense Point तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा जो है आपके नाविक GD और DB का जो स्टेज वन का रिजल्ट है 02223 बैच का वोजारी कर दिया गया है तो उमीद करता हूँ कि आप सभी लोगों ने जो है अपना रिजल्ट चेक आउट जरूर से कर लिया होगा तो दोस्तों इस वीडियो के इंदर हम बात करने वाले हैं आपके नाविक GD और DB की stage 1 की category wise cutoff को लेकर किस बार जो है आपकी cutoff यहाँ पर क्या देखने को मिली है दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं cutoff को लेकर तो यहाँ पर जो है नाविक GD की जो cutoff है वो पिछले बार की तुलना में definitely थोड़ी कम देखने को मिली है लेकिन दोस्तों वहीं पर अगर हम बात करें नाविक DB की cutoff को लेकर तो दोस्तों नाविक DB की जो cutoff है उसमें यहाँ पर जो है कोई फर्क देखने को नहीं मिला है तो आगे हम बात करेंगे कि इस बार जो है category wise cutoff कितनी गई है लेकिन दोस्तों यह भी एक बड़ा factor हो जाता है कि इस बार जो है नाविक DB में post भी कम है और साथ ही जो है यहाँ पर इस बार जो post guard में total form आये थे वो भी जो है लगबग डाई से 3 लाग form भरे गए थे तो वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के तो आप लोग जो है यहाँ पर देख सकते हैं category wise cutoff को लेकर हम बात करेंगे मैं यहाँ पर जो है नाविक GD और DB दोनों के लिए discuss करने वाला हूँ तो सबसे पहले अगर बात की जाए आपके नाविक GD की post को लेकर तो आप लोग जानते हैं कि 110 marks का यहाँ पर total paper होता है जिसमें कि दोस्तों इस बार जो है general category की cutoff है वो यहाँ पर 76 marks देखने को मिली है पिछली बार जो दोस्तों cutoff थी वो इस बार 73 marks यहाँ पर आपको देखने को मिली है ठीक है वहीं पर अगर बात की जाए EWS category को लेकर तो EWS category में भी जो है इस बार यहाँ पर game देखने को मिला है 71 marks जो है वो यहाँ पर EWS category की cutoff यहाँ पर इस बार रही है नाविक GD की post के लिए और SC category के लिए अगर बात करें तो दोस्तों SC category की जो नाविक GD की cutoff है वो यहाँ पर 68 marks यानि की 68 marks देखने को मिली है दोस्तों मैं यहाँ पर बता दूँ कि अभी तक जो है नाविक GD की ST की category की cutoff है वो यहाँ पर पता नहीं चल पाई है तो अगर आप लोगों ने exam दिया है और अगर आपको पता है तो आप लोग जो है इस वीडियो के नीचे comment box में हमें बता सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके नाविक DB की post को लेकर कि नाविक DB की जो है general, OBC, AWS, SC और ST की cutoff क्या रही है तो दोस्तों AWS में आप जानते हैं कि post जो वो definitely कम है तो यहाँ पर जो cutoff है वो पिछले बार के लगबग देखने को मिली है कोई ज़्यादा gap यहाँ पर इस बार भी नहीं रहा है तो आप जानते हैं कि जो DB का पेपर है वो total 60 marks का होता है तो वहीं पर जो है इस बार जो general की cutoff है वो stage 1 के लिए 50 marks देखने को मिली है ठीक है, OBC category की जो cutoff है दोस्तों वो यहाँ पर आपको 48 marks देखने को मिली है और EWS category की जो cutoff है दोस्तों वो out of 60 में से 47 marks यहाँ पर देखने को मिली है ठीक है तो यह आप लोग cutoff देख सकते हैं नाविक GD और DB की post के लिए और दोस्तों अभी तक जो है नाविक DB की भी SC और ST की cutoff की cutoff है वो हमें यहाँ पता नहीं चल पाई है तो अगर आप लोगों को पता हो तो आप लोग जो है इस वीडियो के नीचे comment box में हमें यह बता करके help कर सकते हैं जिससे कि आपके बाकी जो दूसरे भाई लोग हैं उनकी भी कापी ज़्यादा help होगी तो दोस्तों इस बार जो है यह trend आपका देखने को मिला है post guard की cut off को लेकर तो उम्मीद करता हूं कि यह सारी जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी और दोस्तों जो post guard की नई vacancy है वो आप लोगों को जून के अंदर देखने को मिल जाएगी और जो candidate इस बार shortlist हो चुके हैं उन सभी को हमारी तरब से बहुत सारी धेर सारी सुब कामना है और दोस्तों एक चीज ओर बता दूँ कि आप लोगों को जो है कुछ additional documents भी हाँ पर upload करने होंगे जिनोंने stage 1 को clear कर लिया है उन लोगों को जो है 1 मई 2023 से पहले जो है कुछ additional documents जो है post guard की official website के उपर upload करने होंगे जिसके बाद ही आप लोग stage 2 के लिए अपना admit का download कर पाएंगे तो दोस्तों अगर आप लोगों ने exam qualify कर लिया है तो आप लोगों को stage 2 की preparation के लिए लग जाना चाहिए आप लोगों को अभी से अपने documents तयार कर लेने हैं और साथ ही physical के लिए भी आप लोग जबरदस तयारी शुरू कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लोगों को वक्त नहीं मिल पाएगा ठीक है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि ये सारी जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा और एक और इंपोर्टेंट अपडेट देना चाहूँगा कि दोस्तों अनेकेडमी के उपर हमारी डेली रेगुलर क्लासेश चलती है तो आगे के एक्जाम्स के लिए तैयारी करना चाहते हैं आप लोग डेली दोपेर को साड़े बारा बजे और रोज दोपेर को तीन बजे घोए हमारी लाइव क्लास को अटेंड कर सकते हैं और साथ ही आप लोग टेलिग्राम गुरूप को जरूर से जोइन कर लें क्योंकि वहाँ पर आप लोगों को डेली रेगुलर क्विस देखने को मिल जाते हैं सुबह साड़े दस बजे और साथ ही कोई भी इंपोर्टेंट अपडेट जोए वो सबसे पहले आप लोगों को टेलिग्राम पर प्रोवाइड करवाई जाती है तो उम्मिद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जैहिंट टेक केर